संवी ने मुकलमामा के सच्चाय सबी धर वालों के सामने बता दी है लेकिन फिर भी सवी की बात का किसी watershed einem hai उलटा सवी को ही घर से निकल जाने के लिए कहां गया सवी इशान से यही बात अखेले में कहती है वो कहती है कि मैं साबित करके रहूंगी कि अन्वी को इन्होंने मुलेस्ट किया है आपको प्लीज मुझे एक मौका देना ही होगा अन्वी के लिए आपको ये करना ही होगा तब इशान कहता है मैं तुम्हें ये आखरी मौका दे रहा हूं सभी लेकिन ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि अगर यहां तुम गलत हुई तो मैं पूरे परिवार के सामने गिर जाओंगा सभी वादा करती है कि वो उनकी इश्दत का खयाल रथेगी वैसे मुकल मामा ने तो पूरा ड्रमाटिक कर दिया था पूरे एपिसोड को जहां हाँ जोड कर मुकल मामा सबसे मावी मांग रहे थे क्योंकि सभी ने उन पर शक किया उन पर इतना घिनोना इल्जाम लगाया दूर्वा भी काफी बाते कह देती है सभी को लेकिन सभी सभ को चुप कराते हुए अपनी बात को रखने की फिर भी कोशिश करती रहती है हलाकि सभी की बात को कोई नहीं सुनता कोई सुने न सुने लेकिन अब इस मिशन में मुकल मामा की वाइफ सभी का साथ देने वाली है वो ही हेल्प करेंगी सवी को मुकल मामा के खिलाफ समूत इकठा करने में और फिर उनके असली जहरे को सब के सामने लाने में वही सवी से कहती है कि तुम अपने फून को चेक करो क्योंकि हो सबता है उसमें कुछ टांकुछ टिकोंट हुआ हो सबी भी ये देखकर बहुत ज्यादा चौंक जाती है कि आखिर मुकल मामा की वाइफ उनके अगेंस कैसे नहीं है जरूर वो इस बारे में कुछ जानती है आपको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में लिखके जरूर बताईएगा